रही है। परिवार का जन आधार कार्ड, जन आधार नंबर अथवा जन आधार रसीद पंजीकरण के लिए अनिवार्य है। नजदीकी ई मित्र पर अथवा स्वयं ही योजना के ऑनलाइन पोर्टल पर पंजीकरण अवश्य करवाएं। ग्राम एवं शहरी स्तर पर शिविर लगाकर भी किए जाएंगे पंजीकरण। मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना से संबंधित अधिक जानकारी के लिए कॉल करें एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य छह एक दो सात पर या लॉग इन करें W W W dot health dot Rajasthan dot G O V dot in forward slash M M C S B Y पर। सबको मिला स्वास्थ्य का वरदान, बन रहा है निरोगी राजस्थान। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग द्वारा जनहित में जारी।
नमस्कार, स्वागत है आपका स्टेट न्यूज बुलेटिन में और मैं हूं आपके साथ अदिति। चलिए खबरों पर जाने से पहले नजर डाल लेते हैं हेडलाइंस पर। पीएम मोदी ने राज्यों के मुख्यमंत्रियों से की बात, कोविड 19 की स्थिति का लिया जायजा। पीएम मोदी से बोले तेलंगाना सीएम, राज्य में लॉकडाउन की जरूरत नहीं। नागपुर से हैदराबाद जा रही फ्लाइट में खराबी, मुंबई एयरपोर्ट पर इमरजेंसी लैंडिंग। और अब खबरें विस्तार से। पीएम मोदी ने विभिन्न राज्यों और जिलों में महामारी की स्थिति पर एक दिन पहले समीक्षा बैठक की। इस दौरान मोदी ने टीकाकरण की प्रगति की समीक्षा की और अगले कुछ महीनों में टीकों के उत्पादन को बढ़ाने के लिए रोड मैप तैयार किया। सरकारी सूत्रों ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, झारखंड के मुख्यमंत्रियों से उनके राज्यों में कोविड 19 की स्थिति को लेकर बात की है। प्रधानमंत्री ने पुडुचेरी, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपालों से भी दोनों केंद्र शासित प्रदेशों में कोविड 19 की स्थिति को लेकर बात की। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार आंध्र प्रदेश उन 10 राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में है जहां देश में प्रतिदिन नए मामलों में 70% से ज्यादा मामले दर्ज किए गए। इन 10 अन्य में महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, कर्नाटक, केरल, हरियाणा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु और राजस्थान शामिल है। तेलंगाना के सीएम के चंद्रशेखर राव कोरोना संक्रमित होने के करीब 20 दिन बाद प्रगति भवन पहुंचे और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों से कोविड को नियंत्रित करने के उपायों और टीकाकरण पर चर्चा की। पीएम मोदी ने कोरोना संक्रमण के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव से बात की। पीएम मोदी ने चंद्रशेखर राव से पूछा कि राज्य में कोरोना की तैयारी क्या है। इस पर केसीआर ने कहा कि राज्य में टीकाकरण अभियान चल रहा है। उन्होंने कहा राज्य में लॉकडाउन की जरूरत नहीं है। सीएम केसीआर ने राज्य में लॉकडाउन को लेकर अपना पक्ष रखा। उन्होंने कहा तेलंगाना में अभी लॉकडाउन नहीं होगा। उन्होंने कहा जिन राज्यों में पूर्ण पाबंदी लागू है वहां कोरोना के मामले कम नहीं हो रहे। ऐसे में राज्य में लॉकडाउन लगाने से अर्थव्यवस्था ध्वस्त हो जाएगी।
नागपुर हैदराबाद एयर एंबुलेंस की इमरजेंसी लैंडिंग करवाई गई। इस दौरान विमान में एक डॉक्टर और मरीज मौजूद थे। जानकारी के अनुसार टेक ऑफ के दौरान एयर एंबुलेंस का पहिया अलग हो गया था। चालक दल ने पुष्टि की है कि पायलट्स ने लैंडिंग गियर का उपयोग किए बिना एयर एंबुलेंस की बेली लैंडिंग कराई। इस एयर एंबुलेंस ने नागपुर से हैदराबाद के लिए उड़ान भरी थी। खबर राजधानी जयपुर के पावटा से है, जहां कोरोना प्रोटोकॉल और निषेधाज्ञा के प्रावधानों की सख्ती से पालना सुनिश्चित करवाने को लेकर जिला कलेक्टर अंतर सिंह नेहरा और जिला पुलिस अधीक्षक शंकर दत्त शर्मा ने पावटा शहर और आसपास के क्षेत्रों का दौरा किया। कलेक्टर एसपी ने पावटा कस्बे के सर्विस रोड होते हुए मुख्य बाजारों, सुभाष चौक, होली चौक, घंटाघर चौक, चमत्कारी चौराहा, शनि मंदिर सहित क्षेत्र का दौरा कर रेड अलर्ट जन अनुशासन पखवाड़ा के प्रावधानों के तहत 11 बजे बाजार बंद होने की स्थिति का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने मौजूद पुलिस अधिकारियों कोटपुतली एएसपी रामकुमार कस्वा, कोटपुतली बीडीएसपी दिनेश यादव, प्रागपुरा थाना प्रभारी शिवशंकर चतुर्वेदी सहित प्रशासनिक अधिकारी कोटपुतली एडीएम जगदीश आर्य, कोटपुतली एसडीएम सुनीता मीना को निर्देश किया कि कोविड गाइडलाइन की सख्ती से पालना सुनिश्चित हो और इसका उल्लंघन करने वालों पर नियमानुसार कार्रवाई की जाए। कलेक्टर अंतर सिंह नेहरा ने प्रभावित क्षेत्र में रहने वाले लोगों सहित सभी शहरवासियों से आह्वान किया कि कोरोना पर नियंत्रण पाने के लिए जागरूक रहे, सतर्कता बरते और प्रशासन का पूर्ण सहयोग करे।
मेरा गाँव मेरी जिम्मेदारी जो प्रशासनिक एक पहल चल रही है उसके बारे
इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे सर? जो आपके में अभियान चलाया गया उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
कल अपना कल सेक्टर कोटपुतली में एडिशनल साहब राम कुमार जी कस्बा और दिनेश जी यादव साहब और बाकी सभी अपने यहाँ के प्रशासनिक और पुलिस अधिकारी ने मिलकर एक नई अभिनव पहल की है। मेरे, मेरा गांव मेरी जिम्मेदारी। इसके तहत जो ग्राम रक्षक है पुलिस का स्वास्थ्य मित्र है, वहाँ के सरपंच है, एक्स सरपंच है, वहाँ के लोगों की कमेटी बनाई गई है और उनकी वो अपनी जिम्मेदारी समझेंगे कि उस गांव में किसी भी तरह से किसी परिस्थिति के अंदर कोई व्यक्ति बाहर नहीं निकले, जो अनुमति नहीं है वो बिना अनुमति के लोग बाहर नहीं निकले और अपनी खुद की सुरक्षा स्वयं करें और यदि कोई फिर भी नहीं मानता है तो पुलिस को सूचित करें। ये अभिनव पहल है, बहुत अच्छी पहल है और मैंने पूरे जिले में इसको कल से ही लागू कर दिया है। मैं इसकी सराहना भी करता हूँ, प्रशंसा करता हूँ और इस तरह के इनिशिएटिव वो सभी लेंगे और काम करेंगे और हम मिलके सब एक टीम के रूप में इस कोरोना का जो ये चल रहा है संक्रमण, इसको रोकने का पूरा प्रयास करेंगे।
खबर राजधानी जयपुर के पावटा से है, जहां कोरोना वायरस संक्रमण को खत्म करने के लिए आमजन को एकजुट करने के लिए कोटपुतली एएसपी रामकुमार कस्वा ने अनूठी पहल शुरू की है, जिसके तहत प्रशासनिक अधिकारियों के साथ मिलकर अब आमजन कोरोना के खिलाफ चल रही जंग में अपनी भूमिका अदा करेगा। इसके लिए एएसपी कस्वा ने रक्षक योजना के तहत बुधवार से गांव चतुर्भुज से उपखंड अधिकारी कोटपुतली सुनीता मीणा और डीएसपी कोटपुतली दिनेश यादव की मौजूदगी में मेरा गांव मेरी जिम्मेदारी अभियान की शुरुआत की। इस अभियान को लेकर जिला कलेक्टर अंतर सिंह नेहरा और जयपुर ग्रामीण एसपी शंकर दत्त शर्मा ने न केवल सराहा बल्कि पूरे जिले में लागू करने के निर्देश देते हुए ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर जनप्रतिनिधियों से मुलाकात की। एसपी शंकर दत्त शर्मा ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि एसपी रामकुमार कस्वा द्वारा मेरा गांव मेरा जिम्मेदारी अभियान का आगाज किया है, जिसके तहत कोरोना संक्रमण की चपेट में आने वाले ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को बचाने के लिए हर पंचायत स्तर पर पुलिस और प्रशासन द्वारा एक टीम का गठन किया जाएगा, जो कि कोरोना संक्रमण की रोकथाम में पुलिस और प्रशासन का सहयोग करेगी। खबर जोधपुर के तिवरी से है, जहां कस्बे के राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय परिसर में सामाजिक कार्यकर्ता चंपालाल कटारिया के जन्मदिन के उपलक्ष्य में चिड़िया चहके आंगन महके के तहत पक्षियों के लिए पानी के परिंडे लगाए गए। इस दौरान कोरोना प्रोटोकॉल की पालना की गई। पद्माराम जाखड़ ने बताया कि युवाओं द्वारा ये पहल बहुत ही सराहनीय है। पक्षियों के लिए परिंडे लगाए गए और ये एक दूसरों युवाओं के लिए भी एक प्रेरणा है। इस दौरान सरपंच अचल सिंह गहलोत, सीबीओ रतिराम सपुनिया, पद्माराम जाखड़, पप्पू बेलिम, खुशहाल कटारिया, कमलेश कटारिया, गौतम कटारिया, केशराम इनकिया, अकबर बेलिम, विक्रम सोलंकी के साथ गणमान्य लोग मौजूद रहे। खबर झालावाड़ के भवानी मंडी से है, जहां पुलिस प्रशासन ने बिना कारण घूम रहे 11 व्यक्तियों को गिरफ्तार कर क्वारंटाइन भेज दिया है। कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए प्रशासन द्वारा की जा रही कार्रवाई के तहत गुरुवार को पुलिस प्रशासन ने 11 लोगों को गिरफ्तार किया। थाना अधिकारी महावीर सिंह यादव ने बताया कि शहर के विभिन्न स्थानों में बिना वजह घूम रहे 11 व्यक्तियों को धारा एक सौ इक्यावन में गिरफ्तार कर कोविड संक्रमण की जांच कराई गई। साथ ही अंबेडकर भवन में बनाए गए अस्थायी क्वारंटाइन सेंटर भेजा गया। इसके साथ ही उनसे उठक बैठक लगवाकर घर में रहने की शपथ दिलाई गई। गिरफ्तार किए गए सभी व्यक्तियों को एसडीएम के सामने पेश किया जाएगा। थाना अधिकारी ने बताया कि लॉकडाउन के दौरान शहर में बिना कारण घूमने पर इसी प्रकार कार्रवाई कर संस्थागत क्वारंटाइन सेंटर में रखा जाएगा, तो वहीं व्यक्ति दोबारा नियमों का उल्लंघन करते पाया गया तो उसे जेल भेजा जाएगा।
यहाँ कितने लोगों को आज रखा गया? हाँ जी सर, आपका शुभ नाम सर?
जितेंद्र खंडेलवाल,
जी, आप किस पोस्ट पे हैं?
लेक्चरर और ये अंबेडकर भवन में जो सेंटर बनाया गया है, आइसोलेशन सेंटर, इसका प्रभारी हूँ मैं।
जी। जी। अच्छा, तो आज बत, आप बता पाएंगे आज कितने लोगों को यहाँ ला कर के रखा गया है?
आज रोड पर जो बेवजह घूम रहे थे उनमें 11 लोगों को पकड़ के पुलिस प्रशासन द्वारा यहाँ अंदर लाया गया है और उनको यहीं रखा जा रहा है।
जी। तो यहाँ कितने समय तक रखा जाएगा लगभग?
ये प्रशासन के ऊपर डिपेंड करता है। एक सौ इक्यावन पर इन पर मुकदमा दर्ज किया गया है, तो उनकी जमानत होगी और प्रशासन अपनी कार्रवाई करके उसके बाद ही छोड़ेगा।
जी।
इन्हें समझाइश की जा रही है कि भविष्य में इस तरह बेवजह नहीं घूमें, क्योंकि कोरोना महामारी के समय इस तरह से व्यापक रूप से ये कोरोना महामारी फैलाने के लिए एक विस्फोटक का कार्य कर रहे हैं।
जी।
तो प्रशासन की यही मंशा है कि इस तरह बेवजह नहीं घूमें और जो शहर में कोरोना एक विस्फोट हो रहा है उस पर निश्चित रूप से कंट्रोल हो सके।
Thank you sir, thank you.
खबर झालावाड़ के भवानी मंडी से है, जहां 31 नए पॉजिटिव के साथ अब एक्टिव केस का आंकड़ा 400 के पार हो गया है। शहर में कोरोना संक्रमितों की संख्या कम होने का नाम नहीं ले रही है। यहां देर रात आई रिपोर्ट में 31 नए संक्रमित मिले हैं, तो वहीं दो व्यक्तियों ने कोरोना के चलते दम तोड़ दिया। चिकित्सा प्रभारी डॉक्टर रोहिता शर्मा ने बताया कि सीएचसी और अन्य स्थानों से सैंपल भेजे गए थे, जिनमें 31 लोग और संक्रमित पाए गए। इसके साथ ही अब शहर में संक्रमित लोगों की संख्या आठ सौ छियानवे पहुंच गई। शहर में दो व्यक्तियों ने कोरोना से दम तोड़ा है। इसके साथ ही कोरोना से मरने वालों की संख्या 29 पहुंची। चिकित्सा प्रभारी ने बताया कि शहर अब कुल संक्रमित मरीजों की संख्या का आंकड़ा आठ सौ छियासी पर है, तो वहीं चार सौ छियासठ मरीज रिकवर हो चुके हैं। शहर कोरोना का हॉटस्पॉट बनता जा रहा है। यहाँ 401 लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, जबकि अभी तक अन्य सैंपलों की जांच लंबित है। शहर में बढ़ रहे मामले को लेकर चिकित्सा विभाग ने नगरवासियों को हाई अलर्ट किया। उन्होंने सरकारी गाइडलाइन की पालना करने, मास्क को प्रमुख हथियार बनाने व घरों से नहीं निकलने की अपील की है। खबर जालौर से है, जहां सांचौर क्षेत्र के लाछड़ी गांव में कल यानी सुबह 10 बजे 4 साल का मासूम अनिल देवासी बोरवेल में गिर गया था, जिसे बचाने के लिए एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमें बुलाई गई थी, जिनके द्वारा रात को 2 बजे तक प्रयास किया गया, लेकिन कोई तकनीक काम नहीं कर पाई। इसके बाद जिले के भीनमाल के मेड़ा निवासी माधाराम सुथार ने देसी जुगाड़ से मासूम को सुरक्षित बाहर निकाला। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ द्वारा अलग अलग तरह की कार्य योजना बनाकर प्रयास किया गया, लेकिन देर रात तक कोई सफलता नहीं मिली, जिसके बाद माधाराम ने कमान संभाली और 90 फीट लंबी तीन पाइप बोरवेल में डाली गई। तीनों पाइपों के आगे वाले हिस्से पर रस्सी को बांधा गया। जब पाइप बच्चे तक पहुंची तो बच्चे को खड़ा होने को कहा गया। बच्चा जब खड़ा हुआ तो माधाराम ने पाइप के नीचे वाले हिस्से में बंधी रस्सी के हिस्से को खींचकर तीनों पाइप को एकत्रित कर बांध दिया, जिससे बच्चा अनिल तीनों पाइपों के बीच फंस गया। उसके बाद धीरे धीरे पाइप और रस्सी को बाहर खींचा गया। इसके चलते पाइप के बीच फंसा अनिल सुरक्षित बाहर निकल आया। और इसी के साथ फिलहाल स्टेट न्यूज बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए DPK NEWS के साथ। नमस्कार।